Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश में JOIT 817 के ऊपर 24 सात 2024 का क्या अपडेट है। आज एक बहुत बड़ा दिन JOIT के अभ्यर्थियों के लिए होने वाला है, जो कि कई वर्षों से लग, लगातार निरंतर परिश्रम कर रहे हैं। तो आज देखिए माननीय मुख्यमंत्री श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी के द्वारा भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया कि JOIT 817 का रिजल्ट निकालना हमारी प्राथमिकता है। और देखिए HPRCA के जो अधिकारी है जो इस काम में लगे हुए हैं उन्हें भी निर्देश दे दिया गया है। एक बहुत ही शगुन भरी खबर आई है और माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी क्लियर किया है कि जिससे जैसे कैसे भी जो परिस्थितियां हिमाचल प्रदेश में JOIT के ऊपर बनी है उसका भी कोई प्रभाव नहीं है, चाहे आप स्ट्राइक पर बैठे हैं या नहीं बैठे हैं। उन्होंने बहुत ही क्लियर और स्पष्ट शब्दों में आज कहा है कि हिमाचल प्रदेश में JOIT 817 का परिणाम घोषित होगा। इसी के साथ में आप कुछ दिनों से देख रहे होंगे एक केस बहुत चर्चा में है जिसे इंटर रिलेट किया जा रहा है पोस्ट कोड 817 के साथ में। उसका केस नंबर है 4841, जिसकी आज माननीय उच्च न्यायालय शिमला में हियरिंग होनी थी। तो हमारी टीम ने देखिए सबसे पहले यहाँ पे इनकी वेबसाइट में जाकर के इसका अपडेट ढूंढने का प्रयास किया है। तो डेली स्टेटस में जब हमारी टीम के द्वारा वहाँ पे एक्सप्लोर किया गया <clears throat> हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की वेबसाइट को, तो यहाँ पे देखिए इस केस से संबंधित यदि हम देखें तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट पर्पज़ यहाँ पे ऑर्डर्स किया गया है और नेक्स्ट हियरिंग की डेट 25 सात 2024 दे दी गई है। तो यदि हम बात करें इस केस का अब तक का जो सबसे बड़ा अपडेट है वो आप लोगों के साथ हमारी टीम साझा कर रही है। लेकिन देखिए यहाँ पर यदि हम देखें जो माननीय मुख्यमंत्री जी का जिस तरह से वक्तव्य आज इस पूरे के पूरे केस पर आया हुआ है, तो निश्चित तौर पर JOIT 817 का रिजल्ट आने वाला है। सभी अभ्यर्थी थोड़ा सा पेशेंस बना करके रखिएगा, क्योंकि आपने एक बहुत बड़ा तप किया है, सुप्रीम कोर्ट तक की यात्रा आप सभी अभ्यर्थियों ने लड़ी है। अब आपका परिणाम आपके सामने डिस्प्ले होने वाला है, थोड़ी सी पेशेंस रखिएगा। एक या दो दिन डिले भी हो जाता है तो उसका कोई मतलब नहीं, क्योंकि आपने बरसों तक इस परीक्षा परिणाम के लिए इंतजार किया है। इसी के साथ में पोस्ट कोड 903 और नौ की जो पेंडिंग फाइल है HPPSC Shimla से ट्रांसफ़र होनी है हमीरपुर हमीरपुर के लिए। देखिए JOIT 817 के बाद निश्चित तौर पे वो काम भी आगे बढ़ेगा। तो उसके बाद देखिए 817 के अभ्यर्थियों का काम अभी बढ़ने जा रहा है, उसके बाद 903 और नौ के अभ्यर्थियों का काम भी इसी तरह से आगे बढ़ेगा। देखिए जब किसी अभ्यर्थी ने कड़ी मेहनत की होती है तो निश्चित तौर पे उसे लाभ मिलना चाहिए। सरकार भी इस, इस तरह के संदर्भ में सोचती है कि जिन अभ्यर्थियों का देखिए यहाँ पर अभी आ, रिजल्ट आने वाला है उनको कितनी यहाँ पे परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। तो यही कारण है कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी आज स्टैंड लिया है कि JOIT 817 का रिजल्ट आएगा ही आएगा। और आपको एक बहुत बड़ा अपडेट बता दें, JOIT जो आप देख रहे होंगे, जिसका अभी परिणाम, अभी जिसका पेपर होना पेंडिंग है, तो देखिए उसके ऊपर आपको क्या करना है। JOIT जिनका भी 917 में भी नंबर नहीं आ रहा है, 903 में नहीं है, नौ सौ उनतालीस में भी नहीं है, या बहुत से अभ्यर्थियों का देखिए अभी इसमें नहीं भी होगा, तो आप लोग तन मन धन से अपनी पढ़ाई में जुट जाइएगा। आपको हम अपडेट कर दें कि नौ सौ पैंसठ का कमीशन आपका होने वाला है कुछ ही दिनों में। जैसे एच पी आर सी ए में जो रिक्रूटमेंट के लिए एक एजेंसी अपॉइंट होने जा रही है, उसके साथ में ये आपका हो सकता है सबसे पहले नौ सौ पैंसठ का ही आपको पेपर हिमाचल प्रदेश में अगला देखने को मिले। तो उसके लिए आप हमारी टीम के द्वारा कंप्यूटर फंडामेंटल नॉलेज के नाम से एक बहुत ही बेहतरीन किताब बनाई गई है, जो कि हिमाचल प्रदेश की विभिन्न तरह की जो कंप्यूटर से संबंधित प्रतियोगी परीक्षा हैं उनके लिए काफ़ी लाभदायक साबित होने वाली है। तो आप इस किताब को जरूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा आपको करना क्या है, आपको Elite study co dot in website पर जाना है। उस वेबसाइट में जाकर के आपको बहुत सी अच्छी अच्छी किताबें मिलेगी। ज़िंदगी का एक नियम बना लीजिए, यदि आपके पास कुछ अच्छी किताबें और अच्छे फ्रेंड हैं तो निश्चित तौर पे आप सफल होंगे। आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता है। हमने पहले भी पुलिस कांस्टेबल का जब पेपर लीकेज का मामला आया था हिमाचल प्रदेश में, हमने ऐसे अभ्यर्थियों को गाइड किया था जिनका फाइनल पीडीएफ में नाम आ चुका था, काफ़ी फ्रस्ट्रेट थे, मीडिया में रो रहे थे। हमारी टीम के साथ में उन्होंने कनेक्ट किया, हमने उनको एडवाइस किया कि आप पेशेंस रखिएगा। उन्होंने पेशेंस रखी, अपनी तैयारी को पुनः रिस्टार्ट किया और आज वो अपनी सरकारी सेक्टर में सेवाएँ भी दे रहे हैं। इसी तरह का एक्सपीरियंस हमारी टीम का पटवारी परीक्षा के साथ में रहा है। और अब देखिए JOIT जब से शब्द सृजित हुआ है, हमारी टीम आप लोगों के साथ में है, तो आप नियमित रूप से हमारी टीम की जो गाइडलाइंस होती है स्टडी के रिगार्डिंग है या बुक्स के रिगार्डिंग है, आप उन्हें फॉलो कीजिएगा। निश्चित तौर पे आपको इसका लाभ मिलने वाला है। तो आप Elite study co dot in website पर जाइएगा और अपने लिए कुछ अच्छी अच्छी किताबों का एक पैकेज यहाँ से बनाइएगा और उन्हें निरंतर नियमित रूप से पढ़ते रहिएगा। हमारी टीम की तरफ से भी जो JOIT के सारे अभ्यर्थी देखिए अभी हमीरपुर में धरना देने के लिए बैठे हैं, उनके साथ में हमारी टीम भी यहाँ पर खड़ी है। आपका जो संघर्ष है, आपकी जो मेहनत है, ये शीघ्र ही सफल हो और जो JOIT का रिजल्ट है उसमें आप सबका चयन भी हो। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.